हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Tata Steel और ONGC यानी कि oil and natural gas corporation के साथ में टोटल में नौ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट के साथ में स्टार्ट करते हैं। तो कंपनी का नाम है share India securities limited. Company का जो एनएसई कोड है वो है S H A R E I N D I A. आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें एक परसेंट से ज्यादा का करेक्शन देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था one thousand six hundred and seventy six rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे stock split एंड Dividend दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस कर दी हैं। Dividend अनाउंस किया गया है वन रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में एक रुपए का Dividend दिया जाएगा। और साथ ही साथ में stock split अनाउंस किया गया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड याद रखिएगा, पहले आपको Dividend का बेनिफिट दिया जाएगा, उसके बाद में आपको stock split का बेनिफिट मिलेगा। और Dividend और स्प्लिट दोनों को ही देने की ex date record date upcoming में है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है वर्धमान टेक्सटाइल्स लिमिटेड। कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है वीटीएल। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें तीन परसेंट से ज्यादा की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था four hundred and thirty nine rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो वर्धमान टेक्सटाइल्स ने जो है यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है फोर रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में चार रुपए का Dividend दिया जाएगा। Dividend वैल्यू हमें काफी अच्छा देखने को मिल जाता है एंड शायद इसी चलते कंपनी के शेयर पे भी एक काफी बढ़िया तेजी आज हमें देखने को मिली। बाकी Dividend को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फिलहाल अभी upcoming में है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है S K F India limited. Company का जो एनएसई कोड है वो है S K F I N D I A. आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे लगभग हमें एक परसेंट की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था four thousand nine hundred and ninety five rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो एस के एफ इंडिया ने जो है यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है वन हंड्रेड एंड थर्टी रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में एक सौ तीस रुपए का Dividend दिया जाएगा।
अपने आप में Dividend वैल्यू काफी ज्यादा अच्छा है एंड इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। एक्चुअली ये सभी के सभी एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट्स हैं, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा because बाद में जब भी एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स आ जाएंगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है फेडरल बैंक लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है F E D E R A L B N K. आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे लगभग हमें दो परसेंट तकरीबन तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वन हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है वन पॉइंट टू जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में एक रुपए बीस पैसे का Dividend दिया जाएगा और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Hindustan petroleum corporation limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है H I N D P E T R O. आज के ट्रेडिंग सेशन में ऑलमोस्ट ये कंपनी का जो शेयर है हमें फ्लैट क्लोज होता हुआ देखने को मिला। टू बी प्रिसाइज 0.28% के पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 502 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम ने जो है यहाँ पे बोनस और Dividend दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस कर दी हैं। stock bonus अनाउंस किया गया है वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो Shares हैं तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपके दो Shares हैं वो तीन Shares के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी Shares हो, आप लोगों को आपके हर दो Shares के ऊपर में एक शेयर का बोनस दिया जाएगा एंड इस बोनस को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगर हम बात करें Dividend की तो कंपनी ने Dividend अनाउंस किया है 16.50 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में साढ़े सोलह रुपए यानी कि सोलह रुपए पचास पैसे का Dividend दिया जाएगा। अब Dividend काफी अच्छा अनाउंस किया गया है और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा, तो प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है oil and natural gas corporation limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है ONGC. आज के ट्रेडिंग सेशन में ONGC के शेयर में हमें डेढ़ परसेंट से ज्यादा की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था टू हंड्रेड एंड सिक्सटी नाइन रुपीस का था। अगर कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो ONGC ने जो है यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटियथ ऑफ मई को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो Dividend और साथ ही साथ में क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स को लेकर के रहने वाला है। अब आपको दोनों चीजों के ऊपर में खास नजर रखनी है because first of all एक पीएसयू यूनिट है तो गवर्नमेंट का सपोर्ट, इन्वेस्टर का ट्रस्ट यहाँ पे हमेशा बना रहता है और पीएसयू यूनिट्स अगर ज्यादा प्रॉफिट रिपोर्ट करें और Dividend तो अच्छा देते ही है तो यहाँ पे कंपनी के Shares के अंदर में हमें काफी बढ़िया रैली देखने को मिल सकती है।
अब अगर ONGC के केस के अंदर में हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिलता है, प्लस कंपनी का जो Dividend है वो बेशक कंपनी की Dividend हिस्ट्री के मुकाबले एवरेज ही आए, यानी कि पहले कंपनी जितना भी Dividend देती आ रही है अपने इन्वेस्टर्स को उतना ही Dividend अनाउंस करे, फिर भी हमें कंपनी के शेयर पे एक काफी अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। तो जरूर से आप लोग ONGC के शेयर को आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा और खासकर 20 मई के दिन इस कंपनी के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। अब इनमें से आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेज करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेज कर लेना होगा। अगले एंड लास्ट स्टॉक की, तो कंपनी का नाम है Tata Steel लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है T A T A S T E E L. Currently company का जो शेयर है 0.28% के अपसाइड नोट के ऊपर में स्विंग कर रहा है और 162 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। Tata Steel की तरफ से काफी बड़ी एंड एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am damn sure आप लोगों ने प्रभुदास लीलाधर का नाम डेफिनेटली सुना होगा। बेसिकली प्रभुदास लीलाधर ने जो है Tata Steel के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 180 रुपीस का दिया है। तो लगभग एक सौ बासठ रुपए से लेकर के एक सौ अस्सी रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर एक्सपेक्ट करके चल रहा है Tata Steel के शेयर के अंदर में। ऑल ओवर अगर हम Tata Steel की एज अ कंपनी बात करें, काफी अच्छी कंपनी है, फंडामेंटली फाइनेंशियली स्ट्रांग है। जब भी इंडिया की ब्लू चिप कंपनीज की बात करी जाती है Tata Steel का भी नाम जरूर से उसमें आता है और साथ ही साथ में टाटा ग्रुप की one of the most valuable और एक फ्लैगशिप कंपनी है। और ये जो 180 रुपीस का टारगेट है, वैसे तो आपका शॉर्ट टर्म का टारगेट रहने वाला है, बट मैं यही सजेस्ट करूंगा एटलीस्ट आपका जो टाइम फ्रेम है अपने मन के अंदर में मिड टर्म का बना करके चलिएगा, क्योंकि अगर आप mid term time frame perspective के हिसाब से इसे होल्ड करते हैं तो आपको काफी इजीली ये टारगेट अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। अगर आप शॉर्ट टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट करेंगे एंड वो अमाउंट इन्वेस्ट करेंगे जो सिर्फ शॉर्ट टर्म के लिए आप इसमें रख सकते हैं, तब थोड़ी सी चिंता की बात हो सकती है। बट अगर आप मिड टर्म का व्यू लेकर के चलेंगे तो आप Tata Steel के शेयर को बिल्कुल परचेस कर सकते हैं। वन एटी रुपीज तक का टारगेट आपको ईजिली अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो जरूर से Tata Steel के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। और इसके अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 9 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.